तो विभिन्न उद्देश्यों से प्रार्थना की जाती है। भगवान श्री कृष्ण भगवत Gita में कहते हैं, चतुर्विजा चतुर्विधा भजन्ते माम जना सुकृतनो अर्जुन आर्तो जिज्ञासु अर्थार्थी ज्ञानी च भरतर्षभ। तेषां ज्ञानी नित्ययुक्त एक भक्तिर्विशिष्यते प्रियो ही ज्ञानिनोत्यर्थम अहम सच मम प्रिय। कहते हैं, हे अर्जुन, चार सुकृत करने वाले, जो अच्छे कर्म करने वाले, जो भक्त हैं, ये चार प्रकार के लोग, सुकृत जन, सज्जन, जो अच्छा कार्य करने वाले हैं, ऐसे सुकृत करने वाले, ऐसे जो जन हैं, ये चार चार प्रकार से मेरी भजना करते हैं। एक तो है आर्त, दूसरे हैं जिज्ञासु, तीसरे हैं अर्थार्थी और चौथे हैं ज्ञानी। चतुर्विधा भजन्ते माम जना सुकृत अर्जुन आर्तो जिज्ञासु अर्थार्थी ज्ञानी च भरतर्षभ। तेषाम ज्ञानी नित्य युक्त एक भक्तिर्विशिष्यते। उसमें से ज्ञानी जो भक्त है वो मुझे सबसे ज़्यादा प्रिय है, स्वाभाविक है, क्योंकि वो जो ज्ञानी भक्त है वो एक ही, उसका ज्ञान यही है कि ईश्वर के सिवा कुछ है नहीं, ईश्वर को सिवा प्राप्त करने योग्य कुछ नहीं है, ईश्वर के सिवा मेरे जगत में कुछ नहीं है और ईश्वर के सिवा प्रेम करने योग्य मेरे लिए कुछ नहीं है। तो केवल ईश्वर के सिवा कुछ भी नहीं जानता, ऐसा ज्ञान जिसको है, परम प्रेम स्वरूप की भक्त, वो जो परम प्रेम स्वरूप भक्त ईश्वर को वो पकड़ के रखता है, ऐसा भक्त जो ईश्वर के सिवा कुछ भी नहीं चाहता, लव फॉर लव सेक जैसे स्वामी जी कहते हैं, नो शॉप कीपिंग देयर, कि मुझे ये दे दो मैं तुमको ये देता हूँ, तुम मुझे ये दे दो तो मैं तुमको ये देता हूँ, लेन देन की कोई भावना नहीं, बस केवल प्रेम प्रेम प्रेम, निस्वार्थ प्रेम। तो जैसे नारद भक्ति सूत्र में कहा, यथा व्रज गोपिका नाम, यह गोपिकाओं का गोपिकाओं की जैसी निस्वार्थ भक्ति थी, ऐसी भक्ति ये ज्ञानी, ये भक्त, ये श्री भगवान बोलते हैं मुझे सबसे ज़्यादा प्रिय है। पर इसका मतलब ये नहीं कि बाकी सब प्रिय नहीं है, क्योंकि वो जानते हैं कि मनुष्य दुर्बल है, निर्बल है, तो फिर और कहाँ जाएगा जब वो विपत्ति में आएगा। तो तो चार प्रकार के भक्त, एक आर्त, आर्त मतलब जब विपत्ति आती है तब ईश्वर के पास जाते हैं। कोई विपत्ति आई, दुख आया, संकट आया, तब भगवान का स्मरण करते हैं, फिर बाद में भूल जाते हैं। इसीलिए बीच-बीच में भगवान विपत्ति भेजते रहते हैं। भगवान श्री कृष्ण ने कुंती माता को कहा, तुम पर मैं बहुत प्रसन्न हूँ आज, जो वरदान चाहिए मांग लो, जो वरदान चाहिए मांग लो।
कुंती माता ने कहा, यदि सचमुच में आप वरदान देना चाहते हैं तो ऐसा वरदान दीजिए कि हम पर बहुत विपत्ति पड़ती रहे। विपत्ति? इतनी विपत्ति कम है? पांडवों पर कम विपत्ति हुई है, एक के बाद एक के बाद एक विपत्ति। इतनी विपत्तियां तुमको कम लग रही है जो और विपत्ति चाहती हो? बोले हाँ, और विपत्ति चाहती हो। क्यों? क्योंकि प्रभु जब जब विपत्ति आती है तब तब हम तुम्हारा स्मरण करते हैं, और जब जब हम तुम्हारा स्मरण करते हैं तुम्हारे दर्शन होते हैं, बाद में हम भूल जाते हैं जो विपत्ति नहीं होती है। दुख में सुमिरन सब करे, सुख में करे न कोई, जो सुख मेरा सुमिरन करे तो दुख काहे को होए। यह स्वाभाविक है, यह मानवीय दुर्बलता है, इट्स ए ह्यूमन साइकोलॉजी। नहीं याद रहता है। फिर आनंद जब आता है, जब बहुत प्रकार के हमारे सुख आ जाता है जीवन में, तब अपने आप हम ईश्वर को भूल जाते हैं, तब ये विपत्ति आती है। इसलिए माँ शारदा कहती है, दुख तो लोग कहते हैं मुझे बहुत दुख है, बहुत दुख है। अरे दुख तो ईश्वर का, ईश्वर की विशेष भेंट है, ईश्वर का विशेष उपहार है। ये समझ में नहीं आता था क्यों ऐसे माँ बोल रही है। फिर समझ में नहीं आता था कि क्यों कुंती ऐसा दुख मांग रही है, विपत्ति मांग रही है। स्वामी यतीश्वरानंद जी बोलते हैं, sometimes I pray the devotees may get a little suffering. हाँ, बोला प्रार्थना करनी चाहिए, लोगों का दुख, इतने सारे दुखी हैं बेचारे लोग, संसार में जल भुन रहे हैं, उनका दुख बोले दुख आए ऐसी प्रार्थना कर रहे हैं। ये सब समझ में नहीं आता था। धीरे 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 समझ में आया कि लौकिक दुख जितना अधिक आता है उतना अलौकिक सुख बाद में मिलता है। अलौकिक आनंद, अलौकिक सुख प्राप्त कराने के लिए थोड़ा सा लौकिक दुख मानो वो एक प्रकार का मोटिवेशन हमारे लिए होता है। उस समय तो बहुत कड़वा लगता है, उस समय बहुत कठिन लगता है, परंतु अंत में देखते हैं it was a blessing in disguise. तो आर्तो जिज्ञासु, जिज्ञासु मतलब जो जानने की इच्छा रखता है, ईश्वर को जानने की इच्छा रखता है, ईश्वर को समझने की इच्छा रखता है, ईश्वर के पास पहुंचने की इच्छा रखता है, मुक्ति की इच्छा रखता है, मोक्ष की इच्छा रखता है, उसको किसी अर्थ में ले सकते हैं। अर्थार्थी, अधिकांश लोग अर्थार्थी। अर्थार्थी मतलब केवल अर्थ, अर्थ मतलब पैसा, केवल पैसा चाहते ऐसा नहीं, जो कुछ भी हम अपनी कामना वासना का संतुष्ट करने के लिए चाहते हैं वो सब अर्थार्थी है।
एक फादर ने एक छोटे बच्चे को कहा कि रोज़ प्रार्थना करता है? बोले हाँ, कभी-कभी नहीं करता हूँ, जिस दिन मुझे कुछ नहीं चाहिए तो मैं प्रार्थना नहीं करता हूँ। हमारी प्रार्थना का मतलब होता है कुछ चाहना, आज ये दे दो, आज वो दे दो, आज चॉकलेट दे दो, आज खिलौना दे दो। वो छोटे बच्चे से हम लोग छोटे बच्चे के समान ही हैं। आज मुझे लेटेस्ट मॉडल का मोबाइल दे दो, आज लेटेस्ट मॉडल की कार दिला दो, आज कोई नंबर लगा दो। जितने ज़्यादा से ज़्यादा डिवोटी यही प्रार्थना करते रहते, यही बोलते भी रहते हैं, रिक्वेस्ट करते हैं, अच्छा मुझे ये करा दो, मुझे नौकरी लगा दो, पैकेज हमारा बढ़ा दो, हमारा ट्रांसफ़र करा दो, हमारा प्रमोशन करा दो। सब कुछ अर्थ अर्थ अर्थ, अर्थार्थी, अधिकांश अर्थार्थी। और बाकी जो बचे कुचे वो ये है आर्त। ये आर्त और अर्थार्थी लगभग कॉमन है, यही लोग बाद में आर्त बन जाते हैं। जब विपत्ति आती है तो ये अर्थार्थी बाद में आर्त हो जाते हैं। इसका मतलब है उनके लिए ईश्वर है वो एक इस प्रकार की वस्तु है जिसके पास से हमारा को केवल मंगना ही मंगना है। उनके पास जाना है मंगने के लिए। जिस दिन मंगना नहीं है उसके दिन ईश्वर के पास जाने की कोई ज़रूरत नहीं है, कोई आवश्यकता नहीं है। ये अधिकांश लोगों का है, अधिकांश लोगों का। पर ये दिस इज़ द फैक्ट. उस समय के ज़माने में भगवान श्री कृष्ण कहते हैं, मनुष्याणाम सहस्रेषु कश्चिन माम वेत्ति तत्व, मनुष्याणाम सहस्रेषु कश्चित यतति सिद्धये यततामपि सिद्धानाम कश्चिन माम वेत्ति तत्वतः। हजारों हजारों में से एक आधी ईश्वर को जानने का प्रयत्न करते हैं, जिज्ञासु बनता है, उसमें से एक आधी ईश्वर को प्राप्त करता है। और चौथी कैटेगरी के बारे में तो अभी बताया ही नहीं उसमें, ये है तीसरी कैटेगरी, ये भी बहुत रेयर है। तो ये हमारी मान-, मानसिक ये दुर्बलता है, मानवीय दुर्बलता है कि अधिकांश लोग, एक सज्जन थे, वो रोज आरती करते थे सुबह, प्रार्थना में जब भजन करते थे, बहुत सारे भजन वगैरह करते थे, उसमें एक भजन अवश्य रहता था, जय जगदीश हरे जय जगदीश हरे। उसमें एक लाइन आती है, प्रभु सु-, सुख संपत्ति देना, वो बहुत, वो गीत को बार-बार गाते थे, सुख संपत्ति दे-, देना वो, और कष्ट हरे तन का, सुख संपत्ति घर आवे कष्ट मिटे तन का, प्रभु जय जगदीश हरे। वो ये लाइन को बार-बार गाते थे <laughs> कि धन दो, संपत्ति दो, कष्ट का ये काया, काया, काया का कष्ट हरण करो, ये बार-बार बोलते थे। ये हम सब का, अधिकांश लोगों की ये बात है। तो ठीक है, कोई बात नहीं। तो प्रार्थना के कई, हमने कहा कई प्रकार हैं। एक है लौकिक प्रार्थना और एक है आध्यात्मिक प्रार्थना। लौकिक प्रार्थना में दो भेद हुए, या तो आर्त विपत्ति हुई है तो विपत्ति में से दूर, विपत्ति दूर करने के लिए प्रार्थना करते हैं, या कुछ पाने के लिए, नौकरी पाने के लिए, ट्रांसफ़र पाने के लिए, प्रमोशन पाने के लिए, मोटर गाड़ी पाने के लिए, मकान के लिए, कुछ भी पाने की इच्छा है, या हस्बैंड पाने के लिए, वाइफ पाने के लिए, कुछ भी, बहुत सारे जो कुछ भी है, ये सब अर्थार्थी या आर्त, ये दोनों लौकिक प्रार्थना में आते हैं। फिर है आध्यात्मिक प्रार्थना। आध्यात्मिक प्रार्थना के भी कई भाग हैं, जिसमें एक तो है जिसको स्तुति हम कहते हैं, जिसमें हम ईश्वर की स्तुति करते हैं, ईश्वर के गुणगान करते हैं। जैसे मधुराष्टकम है, अधरम मधुरम वाला जो स्तोत्र है, जो आदि जो वल्लभाचार्य महाप्रभु ने लिखा है, ऐसे उनके गुणों का वर्णन, उनकी सुंदरता का वर्णन, ऐसी स्तुति है उन, ये इस प्रकार की स्तुति। फिर कुछ है जिसमें कि अपराध क्षमापन स्तोत्र है, इस प्रकार के स्तोत्र हैं जहाँ पर कि अपराध की क्षमा के लिए प्रार्थना करते हैं। आदि शंकराचार्य का दिव्य अपराध दिव्य अपराध क्षमा स्तोत्रम, ऐसे करके क्षमापन स्तोत्र है। और कुछ है आध्यात्मिक प्रार्थनाएं जिसमें कि ईश्वर से भक्ति की प्रार्थना है, ईश्वर के प्रति शरणागति की भावना है। प्रभु तुम शरण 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 में, प्रभु तुम शरणाई आयो, इस प्रकार की प्रार्थना, मीराबाई की प्रार्थना, नरसिंह मेहता की प्रार्थना, तुकाराम की प्रार्थना, ये सब आध्यात्मिक प्रार्थना है, इसमें लौकिक प्रार्थना नहीं है। ये बहुत ही सुंदर सुंदर प्रार्थना है, बहुत सुंदर भजन, ये सब कुछ ये आध्यात्मिक प्रार्थना में आते हैं। तो इसमें से हम लोग को धीरे धीरे करके आध्यात्मिक प्रार्थना पर अधिक बल देना चाहिए। और फिर मैंने जैसे कहा कि कभी-कभी ऐसा होता है, मानवीय स्वभाव, दुर्बल स्वभाव, तो क्या करेंगे। एक घटना हुई लगभग 1976 की बात है। 1976 में बेलूर मठ में एक स्वामी जी जो ऑफिस में काम करते थे, हेडक्वार्टर ऑफिस में, वहाँ एक फ़ोन आया कि भाई हम वीरेश्वरानंद जी महाराज से हम बात करना चाहते हैं। वीरेश्वरानंद जी महाराज रामकृष्ण मठ मिशन के परमाध्यक्ष, माँ शारदा देवी के शिष्य। तो उसने कहा कि अभी तो ऊपर में ट्रस्टी का मीटिंग चल रहा है, मीटिंग के बाद ही आप उनसे बात करेंगे, बात कर सकेंगे। तो आप कौन बोल रहे हैं? बोल रहे मैं अवधूत बोल रहा हूँ। तो ये स्वामी जी तो बंगला सब लेखकों का नाम जानते थे। अरे बोले ये मरुतीर्थ हिंगलाज के लेखक अवधूत बोल रहे हैं? बोले हाँ। तो बोले अभी मेरे को अर्जेंट काम है, जैसे ही मीटिंग होती है मुझे वीरेश्वर महाराज से बात करा दो। बोले ठीक है, पर मैं क्या जान सकता हूँ मामला क्या है, इतना अर्जेंसी क्या है? मैं अवश्य ये मैसेज तो भिजवाऊंगा उनके प्रेसिडेंट महाराज के क्वार्टर में, पर इतनी अर्जेंसी क्या है? बोले हमारा एक रिलेटिव है, संबंधी है, वो मृत्युशैया पर है, तो उसके लिए हमको उनके ब्लेसिंग चाहिए जिससे वो बच जाए।
अरे बोले आप तो इतने बड़े तांत्रिक साधु हैं, इतने बड़े तांत्रिक हैं, साधु नहीं थे तांत्रिक थे, तो आप इतने बड़े तांत्रिक हैं, आप ही तो कर सकते हैं। बोले हाँ, मैंने माँ काली को कहा तो माँ काली ने मुझे कहा कि बेलूर मठ जाओ, वीरेश्वरानंद जी को कहो, वही इसको बचा सकते हैं, इसलिए बोले आया हूँ। ये अद्भुत लीला बाद में धीरे धीरे हम लोग को पता पड़ रही है। फिर बाद में पता नहीं उनके सेवक को बोला, उनको सेवक ने पूछा कि क्या हुआ, वो स्वामी जी ने पूछा, बोले उस सेवक ने ये सब मैसेज दे दिया। फिर महाराज ने उसको यही कहा सेवक को, अब मेरे पर छोड़ दो, मुझे जो करना है मैं करूँगा। बाद में क्या हुआ हमें पता नहीं। एक हमारे 1972 के करीब की बात है, मुझे स्वामी सत्यरूपानंद जी महाराज, ये हमारे रामकृष्ण मिशन रायपुर के सचिव हैं, आप लोग कई लोग उनको जानते भी होंगे, अत्यंत वरिष्ठ संन्यासी हैं। उनसे ये सुना, वो जब ट्रेनिंग सेंटर में तब की बात है, उनके साथ में एक ब्रह्मचारी था। ये ब्रह्मचारी को साइटिका हुआ, बहुत बहुत दर्द, बहुत दर्द। तो रोज़ तो ब्रह्मचारी रोज़ रोज़ जाते थे प्रेसिडेंट महाराज के प्रणाम के लिए। उस समय प्रेसिडेंट थे वीरेश्वरानंद जी, तो प्रणाम करने नहीं जा सकता था, पर बहुत दर्द तो बहुत होता था। एक दिन बोला चलो मैं भी प्रणाम करने जाता हूँ, तो उसको कैसे भी करके उसको सपोर्ट देते हुए धीरे धीरे करके प्रणाम करने ले गए। ये ब्रह्मचारी को मन में दुख हुआ, तो उसको इतना दर्द हुआ, उसके मन में एक विचार आया कि देखो इतना मैं दुख भोग रहा हूँ, मेरे गुरु है वीरेश्वरानंद जी, ये वीरेश्वरानंद जी इनको माँ शारदा से मंत्र दीक्षा मिली, स्वामी ब्रह्मानंद जी से संन्यास दीक्षा मिली, इन दोनों की इन पर कृपा हुई, और फिर भी मेरे पर, और फिर भी उनके उनके शिष्य होते हुए भी, ये वीरेश्वरानंद जी के शिष्य होते भी मुझे इतनी पीड़ा है। ये विचार उनके मन में आया। ये विचार तो मन में आया है, उन्होंने किसी को बोला भी नहीं है, और ये करके उन्होंने प्रणाम किया। उसके बाद प्रणाम करके वापस आ गए। वापस आने के बाद ट्रेनिंग सेंटर में वापस आ गए, देखा सब दर्द गायब। इतने दिनों से इतना भुगत रहे थे, बहुत अनबियरेबल पेन, सब चला गया। अब दूसरे दिन खबर आई, आज से प्रेसिडेंट महाराज का प्रणाम बंद, उनकी तबीयत बहुत ख़राब हो गई। तीन चार दिन बाद फिर से जब प्रेसिडेंट महाराज के प्रणाम शुरू हुए, तब ये सभी ब्रह्मचारी फिर गए प्रणाम करने के लिए। ये ब्रह्मचारी जिसका दर्द दूर हो गया था वो भी गया। उसने जब प्रणाम किया प्रेसिडेंट महाराज को, वीरेश्वरानंद जी महाराज को, उन्होंने इतना ही कहा Always remember that there are other things to be asked from Guru. Always remember that there are other things to be asked from Guru. इतना ही कहा और कुछ नहीं कहा। और वो ब्रह्मचारी आकर के फिर बहुत रोया, बहुत रोया। तब पता पड़ा कि इसके कारण ही महाराज का, महाराज की तबीयत खराब हुई थी और इसने उसका पूरा दर्द महाराज ने ले लिया था। तो जो भी होगा, ये हम लोग की एक प्रकार की दुर्बलता है, मानवीय दुर्बलता, कि हम लोग कहाँ जाएं, सहारा नहीं होता तब सहारे के लिए ढूंढते हैं और ये आर्त प्रकार की प्रार्थना हो जाती है। हमारे वो स्टेट डिपार्टमेंट में काम करते थे सत्यरूपानंद जी, तब की बात है, ये नाइनटीन लगभग एटी थ्री की बात है, एटी थ्री मोस्ट प्रॉबली। तो उसी समय रजत मित्रा करके अटॉर्नी थे हाई कोर्ट के। ये सत्यरूपानंद जी ने देखा कि अटॉर्नी हाई कोर्ट के अपनी वाइफ के साथ खड़े हैं और बहुत रो रहे हैं। तो बाद में पता पड़ा, डॉक्टर ने कहा है जीभ का कैंसर हो गया है और बचने की कोई आशा नहीं, और बहुत रो रहे हैं। और फिर महाराज के पास जाकर के रोए, बहुत प्रार्थना की। महाराज ने कहा, पूछा सेकंड ओपिनियन लिया है क्या? फिर बोले जाओ सेकंड ओपिनियन लो, बम्बई में जाओ, बड़े डॉक्टर के पास जाओ। अपने सेवक को कहा जल्द इन लोग की सब व्यवस्था करो बम्बई आश्रम में रहने की, और वहाँ के बम्बई के स्वामी जी को बोलो इनके डॉक्टर को दिखाने की व्यवस्था करेंगे। वहाँ फिर दिखाया तो डॉक्टर ने कहा कि कैंसर तो हो गया है, परंतु फॉर्चुनेटली आप लोग अभी बिगिनिंग स्टेज में हैं, तो ऑपरेशन से सब ठीक हो गया, हो जाएगा। तो ऑपरेशन कर दिया, ऑपरेशन होकर के सब ठीक करके आ गए, बहुत आनंद में आए। अब आनंद में आने के बाद पता पड़ा इस बीच वीरेश्वरानंद जी महाराज को गले में कैंसर हो गया। और फिर वो दर्शन को, दर्शन होता था सप्ताह में एक दो बारी, तब वो जाते थे। वो, अ, कलकत्ता में एक जगह क्लिनिक में उनका री ट्रीटमेंट चल रहा था, तो वो सप्ताह में एक दो बार दर्शन करने उसमें दर्शन करते समय बस जैसे ही महाराज की प्रणाम करने गए एकदम गिर गए और बहुत रोने लग गए कि महाराज आपने मेरा दर्द ले लिया, मेरा कैंसर आपने ले लिया। ऐसी उनकी मान्यता थी। अब पता नहीं कै-, कैसे क्या हुआ, परंतु ऐसा मानते हैं कि कभी-कभी ये जब प्रणाम करते हैं, इसीलिए प्रणाम करने में, अ, कभी-कभी बड़े संन्यास, वरिष्ठ सन्यासियों का हमने देखा कि प्रणाम फिर बाद में बंद कराना पड़ता है, मोजा पराना पड़ता है, ऐसा सब होता है। माँ शारदा देवी भी कैसे करके वो जब कभी-कभी माँ बहुत पाया पैर धोती थी तो बोलते माँ आपको सर्दी हो जाएगी, क्यों हो सकता? बोलते क्या करूँ, इतनी जलन हो रही है। फिर बाद में कहा पर शरद को बोलना मत, नहीं तो प्रणाम बंद करा देगा। अरे हम लोग तो आए हैं दुख सहन करने के लिए, जगत के कल्याण के लिए। पर ऐसा होता था, ऐसा कभी कभी होता है, ऐसा मानते हैं।
कि श्री Ramakrishna देव, इनको भी जो गले में कैंसर हुआ था, उस समय तो कैंसर नाम की बीमारी किसी ने सुनी भी नहीं थी। 1986 की बात, 85 की बात है। तो जो भी होगा, ऐसा बोलते हैं कि उनको जो कैंसर हुआ उसमें भी शायद उन्होंने कई भक्तों के, गिरीश चंद्र घोष आदि कई भक्तों के पाप अपने ऊपर ले लिए, इसलिए हो सकता है ऐसा कहते हैं, जो भी हो। पर गले में उनको कैंसर हुआ। अब एक बार काशीपुर में उनको ले जाया गया, पहले तो श्यामपुकुर में, बाद में काशीपुर में ले जाया गया। अब ये स्वामी विवेकानंद, नरेंद्रनाथ, राखाल, स्वामी ब्रह्मानंद जी, ये सब उनकी सेवा कर रहे हैं। इनको बहुत दुख है क्योंकि श्री Ramakrishna देव को इतनी पीड़ा है, कुछ भी खा नहीं सकते, कुछ पी नहीं सकते, कराते हैं दर्द से। बहुत ये भक्त लोगों को, ये युवक भक्तों को बहुत पीड़ा होती है। उस समय देखा एक दिन शशधर पंडित आए हैं उनको देखने के लिए। शशधर पंडित ने देख के आकर के कहा, अरे आप तो इतने महान योगी हैं, आप क्यों इतना दुख सर्द कर, सहन कर रहे हैं? आपको तो मालूम है जिस जगह पर पीड़ा हो रही है उस जगह पर अपने मन को केंद्रित करेंगे तो ये कैंसर, ये सब दुख चला जाएगा। इतना सरल उपाय आपके पास है, फिर आप क्यों नहीं ये योगिक क्रिया का उपयोग करते हैं? श्री Ramakrishna देव का शशधर, मैं समझता था तुम बहुत बड़े पंडित हो, इतने बड़े पंडित होकर के ऐसी बात करते हो? जिस मन को मैंने जगदम्बा के चरण में दिया है, तुम्हारा यह कहना है कि जगदम्बा के चरण से उस मन को वापस उठा करके इस हाड़ मांस के पिंजड़े की ओर मैं अपने मन को केंद्रित करूं, ऐसी बात तुम करते हो पंडित होकर के? शशधर पंडित तो चले गए उसके बाद में। अब इन लोगों ने सब सुन लिया, स्वामी विवेकानंद ने सुन लिया, बस पकड़ा, अरे हम लोग जानते थे, अभी तक जानते ही नहीं थे आपके पास ऐसी योगिक क्रिया है, आपको योगिक क्रिया करनी ही पड़ेगी। बोले नहीं नहीं नहीं, नहीं मैं सब नहीं करूंगा, जगदम्बा जाने जैसी माँ की इच्छा होगी ऐसा होगा। तो बोले ठीक है, तो आपकी माँ को बोलिए। माँ के पास आज तक मैंने भक्ति के सिवा कुछ नहीं मंगा है, कुछ नहीं मंगा, मैं नहीं मंगूंगा। नहीं, हमारे लिए आपको मंगना पड़ेगा, हम आपकी, आपका दर्द नहीं देख सकते हैं। पीछे पड़ गए नरेंद्र। अच्छा, आपने माँ से प्रार्थना की, माँ से प्रार्थना की। जब बहुत पीछे पड़ गए तो श्री Ramakrishna देव ने एक बार फिर नरेंद्र ने कहा, कल आपको कैसे भी करके प्रार्थना करनी है। फिर शाम को आकर के प्रार्थना की माँ को। बोले हाँ, क्या प्रार्थना की? मैंने जगदम्बा से कहा, देखो ये लड़के तुमको सबको दिखाकर ये लोग बोलते हैं कि आप कुछ खा नहीं सकते हैं, तो इसलिए माँ से कुछ कहिए कि आपका दर्द कुछ कम हो और आप कुछ खा सकें।
फिर माँ ने क्या कहा, माँ ने क्या कहा? माँ ने कहा तुम लोग को दिखा करके, क्यों रे इतने मुख से खाता है उससे तुझे संतोष नहीं होता, तुझे खाने के लिए एक अलग से मुख चाहिए। बोले मैं तो लज्जित होकर के वापस चला आया। कितनी बड़ी अद्वैत की बात। अद्वैत ज्ञान के हिसाब से हम सभी एक हैं। सर्वम खलु इदम ब्रह्म, जो कुछ है सो तू ही है। प्रत्येक मनुष्य के भीतर में वही परमात्मा विराजमान है। ऐसी अद्भुत अद्वैतानुभूति। इसलिए भगवान श्री कृष्ण कहते हैं ज्ञानी च भरतर्षभ। ये ज्ञानी भक्त जो है वो अद्वैत की, अद्वैत के ज्ञान को आंचल में रख करके भक्ति करता है ईश्वर की। ऐसे अद्भुत भक्त श्री Ramakrishna देव, जो राम थे जो कृष्ण थे, आए Ramakrishna के रूप में लीला की, पर ऐसी लीला की कि भक्ति किसको बोलते हैं दिखाने के लिए आए। जो सच्ची भक्ति कैसी होती है, अद्वैतानुभूति कैसी होती है, ये दिखाने के लिए आए। ऐसी लीला की उन्होंने। और उन्होंने कहा है, चिंता करने की बात नहीं किया, मैंने सोलह आना किया, तुम लोग एक आना करोगे तो करोगे। ये आदर्श उन्होंने प्रस्थापित किया कि एक सच्ची भक्ति का उच्चतम आदर्श क्या हो सकता है कि जहां अद्वैतानुभूति में किस प्रकार से जगदम्बा उनको बोलती है कि इतने मुख से तू खा रहा है तो फिर से तुझे एक और मुख चाहिए, और मैं लज्जित होकर के वापस लौट आया। ये अद्भुत यह अद्वैतानुभूति। तो ऐसी भक्ति की बात भगवान श्री कृष्ण हमारे, भगवान श्री Ramakrishna देव हमारे समक्ष रखते हैं। बहुत ही कठिन, पर श्री Ramakrishna देव ने कहा है कि जितना हो सके हम करें, चलो कम से कम आर्तो जिज्ञासु अर्थार्थी ये तो करें। फिर धीरे धीरे स्वामी विवेकानंद भक्ति योग में कहते हैं दो प्रकार की भक्ति, अपरा भक्ति, परा भक्ति, गौणी भक्ति, मुख्य भक्ति। तो हम लोग अभी शायद हो सकता है मुख्य भक्ति के लायक न हो, परंतु गौणी भक्ति हम लोग कर सकते हैं। गौणी भक्ति का प्रयत्न करते करते धीरे धीरे हम मुख्य भक्ति या या पराभक्ति या निस्वार्थ भक्ति या जिसको बोलते हैं निर्गुणा भक्ति, भागवत श्रीमद् भागवत का पंचम पुरुषार्थ निर्गुणा भक्ति, वहाँ तक हम लोग धीरे धीरे जा सकेंगे। ईश्वर के चरणों में यही प्रार्थना कि हमको उस परम भक्ति की तरफ हमारा प्रयाण कराएं।